तो hello everyone, welcome to the channel. तो आज हम बात करने वाले shortcuts for finding factors of a number. किसी भी नंबर का अगर हमें factor निकालना है तो उसका शॉर्टकट्स क्या होना चाहिए, ठीक है। ठीक है, तो मैं बेसिकली आपको एक चीज़ बताता हूँ। अगर आपके पास कोई क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का कुछ अप्रोच है, ठीक है, तो आप उस क्वेश्चन है तो आप उसको दो चीज़ से सॉल्व करने वाले हो। तो क्या अप्रोच होगी, एक तो आप इसमें क्या करोगे, आप सिंपल मैथ्स लगाओगे जो अभी तक आप पढ़ते आए हो, ठीक है। और मैथ जब आप लगाओगे तो इसके अंदर दो चीज़ आपकी एक आउटकम निकल के आएगी। तो आउटकम क्या होगी कि या एक तो मैथ्स करने के लिए आपको ज़्यादा लिखना पड़ेगा, मोर राइटिंग। इसकी डिसएडवांटेज बताता हूँ अगर आप सिंपल मैथ्स के ज़रिए अगर कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे। और दूसरा जो ये होगी प्रॉब्लम, ये बड़ी स्लोअर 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 तरीके से आप इसको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो इसका यूज़ ना करके हम इसमें शॉर्टकट्स का ज़रिया हम इसलिए अपना रहे हैं। देखो ये अप्रोच तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये अप्रोच से सॉल्व करेंगे कि तो इतना टाइम हमें एप्टीट्यूड करने को मिलेगा ही नहीं, ठीक है। अब अब अगर हमें एप्टीट्यूड करने के लिए जब हमें टाइम बहुत कम लिमिटेड है, तो अब हमें यहाँ पे एक नई अप्रोच लगानी पड़ेगी जिसका नाम है क्वांटिटेटिव लॉजिकल, ठीक है। तो ये वाली अप्रोच से क्या फ़ायदा होने वाला है आपको, इस अप्रोच से ये फ़ायदा होगा कि आपको ज़्यादा लिखना नहीं है, मोर राइटिंग की जगह यहाँ पे राइटिंग आपको लेस राइटिंग लिख हो जाएगी, ठीक है। तो पहली एडवांटेज इसकी ये, वो थोड़ा आप फास्ट कर पाओगे इसको। तो इसलिए हमें यहाँ पे शॉर्टकट्स का इस्तेमाल करना है अब फाइंडिंग factors के लिए, ठीक है। factor को फाइंड करने के लिए हमें शॉर्टकट्स यूज़ करने हैं, ना कि अगर हम मैथ्स के ज़रिए से करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल पड़ेगा हमें, ठीक है। तो आप जानते हैं कि अब हम ये factor का ज़रिया, मतलब factor हमें कहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं आपको एक प्रॉब्लम दे देता हूँ, ठीक है। तो प्रॉब्लम कुछ ऐसे है, तो ठीक है, तो हमारे पास ये प्रॉब्लम है गाइस। तो प्रॉब्लम ये है कि प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स हमें 192 दे रखा है, ठीक है। मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। जो प्रॉब्लम्स है ना हमारे पास ये है कि problem product of two numbers is 192 and sum of two numbers is 28। हमें दोनों नंबर कैलकुलेट करने हैं, ये है हमारे पास प्रॉब्लम। तो ठीक है, इसको अगर हम सिंपल मैथमेटिकल अप्रोच से सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, ठीक है। अगर आपको कोई ट्रिक नहीं पता है तो सिंपल अप्रोच आपकी क्या होने वाली है, तो सिंपल अप्रोच आपकी ये होगी कि आप जो प्रोडक्ट है इसको तो आप लिखोगे, मैं एक सिंपल अप्रोच बता देता हूँ। आ, देखो आपकी सिंपल अप्रोच ये होगी कि आप A into B equal to तो कर दोगे 192, क्योंकि आपको फर्स्ट इक्वेशन में ये दे रखा है, ठीक है। अब फिर आप सेकंड इक्वेशन से आप ये बना लोगे a plus B equal to twenty eight, ठीक है। फिर आप क्या करने वाले हो, आप इस इक्वेशन से यानी कि a की वैल्यू निकाल लोगे 192 बाई बी और यहाँ पे रख दोगे, यहाँ पे रख दोगे तो ये आ जाएगा 192 by B plus B equal to twenty eight। फिर आप कैसे सॉल्व करोगे, आप यहाँ पे कर दोगे 192 plus B square equal to twenty eight B, ठीक है। फिर आपने ये जो इक्वेशन थी ना, इक्वेशन बना के आपने ये मेथड कर दिया है बहुत ही ज़्यादा बड़ा, क्योंकि अब ये quadratic equation बन गई है।
ठीक है, तो अगर प्रॉब्लम थोड़ी बड़ी हो गई तो quadratic equation से ये अप्रोच होने वाली है गलत। तो इसको ठीक करने के लिए हमें एक शॉर्टकट्स यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें अब इसका शॉर्टकट यूज़ करना है। अगर हम ऐसे करने बैठे ना प्रॉब्लम को, तो ये प्रॉब्लम quadratic को सॉल्व करने हमें वो लग जाएगा बहुत ज़्यादा टाइम। तो इसका शॉर्टकट क्या है? शॉर्टकट का अगर मैं बताऊं तो शॉर्टकट में सिंपल क्या करना है आपको, जो नंबर हमें 192 प्रोडक्ट में दे रखा है ना, जैसे कि जो नंबर हमें प्रोडक्ट ऑफ 192 दे रखा है, जो नंबर प्रोडक्ट में दे रखा होगा उसके 192 के निकालने हैं factors. अगर हम किसी तरीके से 192 के factors निकाल लेते हैं ना, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी इजी, ठीक है। तो 192 के factor निकालने के तरीके क्या है? अगर आप 192 के factor निकालोगे तो आप बहुत ही बड़े मेथड से निकालोगे और जो कि सही नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको सिंपल अप्रोच बता देता हूँ, अगर आपको किसी नंबर के factor निकालने हैं तो कैसे निकालने हैं। सबसे पहले आप 192 का factor होगा 1 उन 192, क्योंकि हर एक नंबर अपने 1 से और अपने आप से डिविजिबल होता है, ठीक है। तो 192 के factor निकालने का मैं जरिया बता रहा हूँ। पहला तो आप निकालोगे 1 into one ninety two equal to one ninety two. फिर आप चेक करोगे कि 2 से डिविजिबल होता है कि नहीं। अगर ये नंबर 2 से डिविजिबल होता है तो आप क्या करोगे, 2 से एक बार डिवाइड करके देख लो। जैसे कि 2 नाइन जा एटीन का 1, 2 सिक्स जा ट्वेल्व। आपको सिंपल आता है मैथ्स कि 2 से कर लिया। फिर आप चेक करोगे 3 से, 3 से चेक करोगे तो 3 के लिए करोगे आप आ, थ्री सिक्स जा एटीन और फोर जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। अभी मैं सिंपल ही बता रहा हूँ, अभी मैं कोई अप्रोच नहीं बता रहा हूँ कि इसको भी इजी कैसे करेंगे। फिर 4 से करेंगे 48, ठीक है, फोर फोर जा सिक्सटीन और 48। अब मैं बता रहा हूँ 48 मैंने डायरेक्ट कैसे निकाल लिया, ठीक है। मैंने कि 4 से डिवाइड नहीं किया 192 को, मैंने क्या करा, मेरे को ऊपर यहाँ पे इस साइड अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे मेरे को 2 दिख रहा था, 2 दिख रहा था ना, तो मैंने कहा क्या करा, 2 को मल्टीप्लाई कर दिया 2 से, तो जाकि 4 हो गया। और यहाँ पे क्या करा, 96 को डिवाइड कर दिया 2 से। सिंपल अप्रोच। अब हम वापस से 192 को 4 से डिवाइड करेंगे तो जो हमने ऊपर काम करा है 2 से, तो फिर हम इस काम को क्यों बढ़ाएं, तो इसको आसान करने का सिंपल तरीका है, हम ऊपर से फाइंड कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, फिर हम अगला नंबर देखेंगे, अगला नंबर होगा 5, 5 192 से डिवाइड नहीं होता है। फिर आएगा 6, ठीक है, 6 से अगर डिवाइड करेंगे तो मैं यहाँ से देख लूँगा, दोबारा से बता देता हूँ कैसे मैंने अप्रोच ली थी। मैं यहाँ पे 3 को देख लूँगा, वो 3 टू ज़ा होता है 6, यानी कि 3 की मल्टीप्लाई कर दी 2 से। तो अगर मैंने यहाँ पे 3 की मल्टीप्लाई 2 से करी है ना, तो फिर मुझे 64 को डिवाइड करना पड़ेगा 2 से। तो 64 को डिवाइड करूँगा 2 से तो आ जाएगा 32, सिंपल, ठीक है। यही अप्रोच मैं यूज़ करता जा रहा हूँ। फिर मैं चेक करूँगा 8 से, 8 से मैं चेक करूँगा तो 8 एट के लिए क्या करूँगा, सिंपल समझ में आ गया ना, फोर की मल्टीप्लाई कर दूंगा यहाँ पे टू से और फोर्टी एट को डिवाइड कर दूंगा टू से, तो क्या आ जाएगा, एट का आ जाएगा एट और ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो फिर अगला नंबर क्या आ जाएगा, अगला नंबर आ जाएगा, अगला नंबर मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ। अब मैं सिक्स पता था, सिक्स की मल्टीप्लाई कर दी ट्वेल्व से और थर्टी टू को डिवाइड कर दिया टू से, यानी कि आ गया सिक्सटीन। अब मैं ये कब तक चलूँ, ये तो कोई लिमिट है ही नहीं ना कि मैं इसको कब तक चेक करूँ, ठीक है। तो उसकी भी एक ट्रिक ये है कि आपको देखो, पहली बात तो मुझे पता है, मैं यहीं से इसको आंसर मेरे को मिल गया। आंसर कैसे मिल गया, आंसर मेरे को इसलिए मिल गया है, मैं बता देता हूँ। देखो सम ऑफ टू नंबर्स क्या दे रखा है, ट्वेंटी एट, ये तो मुझे पता था ना, यहाँ पे मैंने ए प्लस बी ट्वेंटी एट लिखा था, यानी कि कोई भी नंबर दोनों को प्लस करके मुझे ट्वेंटी एट निकालना। तो मैं यहाँ पे ऊपर से चेक कर सकता हूँ, one plus one ninety two twenty eight होता है, नहीं, टू प्लस नाइन्टी सिक्स होता है, नहीं। ऐसे ऐसे करते करते मैं देखता चलूँ तो यहाँ पे मैं आ गया सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व पे, तो मेरे को यहीं पे फाइंड हो गया सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व होता है ट्वेंटी एट। तो इनने पूछा था फाइंड टू नंबर्स, तो जो दो नंबर है ना वो बारह और सोलह है, बारह एंड सोलह वो नंबर है, क्योंकि मैं इसको factor करते करते साथ में प्लस भी करता जा रहा था कि इनमें से कोई ट्वेंटी एट बना रहा है कि नहीं। जैसे ही किसी नंबर ने ट्वेंटी एट बनाया, मैंने कह दिया दो नंबर फाइंड हो गए। सिंपल था अप्रोच, बिल्कुल सिंपल थी। मैं इसको दोबारा से करके बताता हूँ आपको अगली प्रॉब्लम से, तो आपको और अच्छा क्लियर होगा, ठीक है। तो बस मैं आपको आइडिया दे रहा था कि कैसे शॉर्टकट यूज़ करते हैं factor निकालने के लिए, ठीक है। तो मैं अगली प्रॉब्लम देता हूँ। तो हमारे पास दूसरी जो प्रॉब्लम है ना वो ये कहती है product of two positive numbers, product of two positive numbers is two one six, two one six and sum is thirty, और हमें बोथ नंबर्स निकालने हैं, यानी दोनों नंबर निकालने हैं। तो देखो मैंने बताया था जो प्रोडक्ट में दे रखा है ना, सिंपल उसके factor निकालने हैं। factor निकालने का मैंने तरीका बता दिया है। टू वन सिक्स के जो factors होंगे ना वो पहले तो हमें ये पता है वन और टू वन सिक्स होंगे ही, उसके बाद हम टू से डिवाइड करेंगे क्योंकि टू तक टू से डिवाइड हो जाएगा, टू यानी कि टू वन ज़ा टू वन जीरो एट। अब हम थ्री से चेक करेंगे, थ्री से चला जाएगा तो थ्री से चला जाएगा, थ्री सेवन या ट्वेंटी वन और थ्री टू या सिक्स। फिर फोर से चेक कर लेंगे, फोर से चेक करने के लिए ज़्यादा लंबा मेथड नहीं, टू को मल्टीप्लाई करना है टू से यानी कि फोर, और वन हंड्रेड एट को डिवाइड करना है टू से, तो यानी कि क्या आएगा हमारा फिफ्टी फोर, सिंपल, ठीक है। फिर हम देखेंगे सिक्स से, सिक्स से निकालने के लिए मल्टीप्लाई कर दूंगा थ्री की टू से और डिवाइड कर दूंगा सेवेंटी टू को टू से, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। ओ सॉरी ट्वेंटी सिक्स नहीं, यहाँ पे आ जाएगा हमारा थर्टी सिक्स।
थर्टी सिक्स टू जा सेवेंटी टू होता है ना। फिर हम देखेंगे, फिर अगला नंबर मैं देखूंगा सेवन से, सेवन से नहीं जाएगा, फिर अगला नंबर आएगा एट से। एट के लिए मैं फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा टू की और डिवाइड कर दूंगा आ, हमारे फिफ्टी फोर को, तो क्या आएगा हमारा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। फिर नाइन से करूंगा तो नाइन से डिवाइड करूंगा तो आ, यहाँ पे हमारा थ्री था, थ्री की मल्टीप्लाई कर दी थ्री से नाइन और सेवेंटी टू को थ्री से डिवाइड कर दूंगा, जो किया जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो मुझे ये चेक करना है कि ये मैं रुकूंगा कहाँ पे, ठीक है। तो मैं एक चीज़ बता देता हूँ, इसको रुकने के लिए अभी हम अब ट्वेल्व देख लेते हैं, इसके बाद मैं बताता हूँ आगे ट्रिक कि कैसे हम कहाँ कहाँ पे हमें रुकना है। तो यहाँ पे फोर है, फोर की मल्टीप्लाई कर दूंगा थ्री से, यहाँ ट्वेल्व आ जाएगा और टेन और इलेवन से ये डिवाइड होगा नहीं, और फिर इसकी मैं डिवाइड कर दूंगा फिफ्टी फोर को आ, तो यहाँ पे आ जाएगा एट्टीन, ठीक है। तो वो हमें यहाँ पे पता चल रहा है कि जो सम है वो थर्टी है, तो साथ साथ हम करते भी जा रहे थे twenty four nine twenty seven eight, यहाँ पे हमें सम मिल गया twelve plus eighteen equal to thirty, तो यानी कि दोनों नंबर ये बारह और अट्ठारह। लेकिन हमें ये नहीं समझ में आ रहा कि हमें रुकना कहाँ पे है। तो आप कहोगे कि हमें उसके जो डिवाइड बाय टू है वहाँ पे रुकना चाहिए। तो मैं बता देता हूँ रुकने की ट्रिक क्या है। रुकने का हमारा फंडा ये है कि जो हमें टू वन सिक्स जो नंबर दे रखा है ना, जैसे कि टू वन सिक्स जो हमें नंबर दे रखा है उसके उसके अंडर रूट बाय एन तक रुकना है, ठीक है। तो जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ, जैसे कि हमारे पास नंबर है 169 के हमें factor निकालने हैं, तो 169 का जो अंडर रूट होगा वो होगा 13। 169 को अगर अंडर रूट निकालूंगा होगा 13, तो हमें सिर्फ 13 तक ही ये चलाना है। आया समझ? जैसे कि 216 है, 216, ठीक है, तो जो हमारा नंबर है 216 वो हमें पता है कि जो 216 से ऊपर नंबर आता है 225, जो कि 15 का स्क्वायर होता है। तो हमें पता है कि हमें जो उसके आगे पीछे वाले स्क्वायर देख लेना है, तो हमें टू हंड्रेड मतलब ट्वेंटी तक के स्क्वायर पता होने चाहिए, ठीक है। ट्वेंटी तक के स्क्वायर हमें हमेशा याद रखने पड़ेंगे, और क्योंकि ये सबसे बढ़िया है अगर आपको कैलकुलेशन ईजी करनी है तो। तो हमें पता है कि जो 216 के करीब जो नंबर है वो 225 है, यानी कि 15 का स्क्वायर होता है 225। तो हमें कैसे भी कैसे 15 तक ही जाना है। ये जो हमें चेक करना है ना वन से लेके, जो ये रुकने की ट्रिक है, यहाँ पे हमें वहीं तक रुकना है। जो जैसे कि 216 है ना, तो 15 तक चेक करना था, ठीक है। तो हमें बाकायदा आंसर मिल गया 12 पे, लेकिन अगर हम ये 15 तक भी चेक करते थ्री, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, तो ये, ये है हमारा रुकने का फंडा, ठीक है। तो हमें रुकने का ये है कि जो उसका अंडर रूट है वो चेक कर लेना है कि जो उसके आसपास के जो रूट है वो कहाँ तक है, ठीक है। तो 216 का जो अंडर रूट आएगा उसके आसपास की, मतलब उसकी वैल्यू के आसपास रोक लें। जैसे कि 13, जैसे एग्जांपल के तौर पर 13.8 आया आंसर, तो 13 के आप 14 तक आप ये चला सकते हो, मतलब 14 तक आप चेक कर सकते हो, आपको पूरा नहीं चेक करना। तो मैं एक एग्जांपल बता देता हूँ कि जो आपका जो, जो मतलब एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चंस होंगे उसमें जो वैल्यूज़ होंगी ना, तो मैं मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि जो एप्टीट्यूड में जो प्रॉब्लम्स आएगी ना, उसमें जो most of time most of time number जो गिवन होगा ना आपको, नंबर गिवन जो होगा ना, वो होगा 200 से लेस देन, ठीक है। तो 200 से लेस देन नंबर होने वाला है। आपको कोई भी किसी भी एप्टीट्यूड के क्वेश्चन में जो ये प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स ऐसे करके दिया जाएगा, वो 200 से बड़ा नंबर नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि मैं बताता हूँ कि देखो, अगर आप इसके factor निकालोगे, अगर 200 तक के किसी के factor निकालोगे नंबर के, तो आपको टाइम लगेगा छः से दस, छः से दस factor निकल के आएंगे उसके, छः से दस factor निकल के आएंगे मैक्सिमम, छः से दस factor निकल के आएंगे। जैसे कि मैं पिछले एग्जांपल में बताऊं तो इसको देखो कितने factor निकल के आए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो यहाँ पे आठ factor पे हमारा आंसर आ गया है। तो मैक्सिमम जो आपका आंसर है ना, वो दस तक के factor में मैक्सिमम लेके चल रहा हूँ, दस factor तक के मैक्सिमम आंसर निकल आएगा। बोल दो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे मल्टीप्लाई टू डिवाइड बाय टू, तो यहाँ पे आपकी एक आ, जो आप प्रॉब्लम अप्रोच करने की है उसका टाइम लिमिट कम हो गया है, क्योंकि आपने यहाँ मल्टीप्लाई टू टू से करके थोड़ा टाइम बचा लिया है। तो जब भी मैं इसको मैक्सिमम टाइम लेके चलूँ तो आपका मैक्सिमम टाइम जो यहाँ पे लगने वाला है ना, हाँ, मैं पेन बदल लेता हूँ, तो जो इसका मैक्सिमम टाइम जो आपका लगने वाला है ना, वो वन, एक से दो सेकंड लगेगा पर पेयर, एक से दो सेकंड लगेगा पर पेयर। तो अगर मैं आपका वर्स्ट केस निकालूं, अगर मैं आपका वर्स्ट केस निकालूं तो आपके वर्स्ट केस के अंदर बीस सेकंड लगेंगे, बिल्कुल ही वर्स्ट केस है ये, ठीक है। तो यानी कि अगर आपको दस पेयर मिलते हैं, दस पेयर मिलते हैं और आपको दस पेयर के, है ना, एक पेयर के तो आपको दो सेकंड लगते हैं, तो दस पेयर के दो हो गए आपके बीस सेकंड। तो आपको कैसे भी कैसे बीस सेकंड में आपका आंसर निकल आएगा, ठीक है। जबकि आपको ये अप्रोच लगा के चलनी है कि इससे ज़्यादा टाइम आपको किसी भी क्वेश्चन पे लगानी नहीं है, क्योंकि ये मैंने वर्स्ट केस बताया है, बीस सेकंड में आपका आंसर आ जाएगा या फिर नहीं आएगा, ठीक है। तो, आ, तो ये सिंपल है, नहीं आएगा तो यानी क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है या ऑप्शन में गड़बड़ दे रखी है। तो ये है आपका शॉर्टकट्स फॉर फाइंडिंग factors. और मैंने बता दिया आपको रुकना कहाँ पे है, रुकना आपको यहाँ पे है कि under root by N, under root by N तक आपको ये आप factor कैलकुलेट करने हैं, वो भी सिंपल ट्रिक से मैंने बता दिया है। टू का निकालोगे तो मल्टीप्लाई बाय टू कर देना, तो यहाँ फोर आ गया। एट का निकालोगे तो फोर की मल्टीप्लाई बाय टू कर देना, तो इससे आपका एक एक सेकंड और बच जाएगा। तो आपका मुश्किल से लगभग दस सेकंड में आंसर आ जाएगा। लेकिन मैं वर्स्ट केस लेके चल रहा हूँ, अगर बिल्कुल ही क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा factor निकल गए तो आपके बीस सेकंड से ज़्यादा आपको लगने वाले नहीं है, वो बीस सेकंड में आपका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा आप factor की ट्रिक। तो मैं आपको एक प्रॉब्लम देता हूँ और आप इसका आंसर, इसका आंसर बिल्कुल इसके अंदर जरूर देना और नीचे कमेंट में, ठीक है। मैं एक आपको एक प्रॉब्लम देने जा रहा हूँ इसी की, तो ठीक है, मैंने आपको ये प्रॉब्लम दी है। तो प्रॉब्लम सिंपल है, आपको प्रोडक्ट इस बार दो नंबर का टू फोर्टी दे रखा है, ठीक है, और आपको जो डिफरेंस है ना वो है एट।
ठीक है, इधर इस बार मैंने सम ना दे के आपको डिफरेंस दे दिया है। आपको उन दो नंबर में से एक नंबर को फाइंड करना है, या फिर ऑप्शन में से 12, 16, 24 और 33 में से एक ऑप्शन है जो आपको इसको ऑप्शन कमेंट में बताना है। ठीक है, तो ये है आपका प्रॉब्लम जो आपको खुद से सॉल्व करना है। ठीक है तो गाइस, आपको ये प्रॉब्लम समझ में आ गई होगी। तो मैं आपको एक प्रॉब्लम वो देने वाला हूँ, क्योंकि हम अगली वीडियो के अंदर अब प्राइम नंबर्स के ऊपर बात करेंगे कि प्राइम नंबर्स से अगर factor में आ जाए तो हमें उसको कैसे सॉल्व करना है ठीक से। तो मैं अब आपको अगली प्रॉब्लम जो दे रहा हूँ ना, वो थोड़ा प्राइम नंबर के रिगार्डिंग दे रहा हूँ। तो सिंपल प्रॉब्लम ये है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर इस बार दे रखा है आपको 185, तो वन इंटीजर is prime है। तो ये आपको ध्यान रखना है, आपको मैंने बता रखा है पहली वीडियो में कि प्राइम नंबर कौन से होते हैं। तो वन इंटीजर प्राइम है और उसमें से भी प्राइम में भी ये बता रखा है कि वो प्राइम नंबर ग्रेटर देन 11 है। तो जो आपका एक नंबर तो आपको पता होना चाहिए जो ग्रेटर देन 11 है वो भी प्राइम, तो यानी कि नंबर होंगे 13, 17, 19, इनमें से अगर कोई नंबर आता है तो उनमें से एक नंबर तो ये, आपको दूसरा नंबर फाइंड करना है। तो दूसरा नंबर फाइंड करने के लिए ये आपको ऑप्शन गिवन है, तो ये आपको सॉल्व करके इसका आंसर जो आएगा उसको आपको कमेंट में लिखना है option A B C D में से। ठीक है, तो मैंने आपको दो प्रॉब्लम दी है, तो इसके बाद मैं अगली वीडियो में बताऊंगा प्राइम नंबर्स को कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आप नए हो तो चैनल पर जरूर SUBSCRIBE करना, और मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। ठीक है, आज के लिए इतना ही।